हेलो दोस्तों, अगर इस तरह से आपका मशरूम सूख जा रहा है तो इसका मेन कारण यह है कि टेम्परेचर हाई हो गया है। तो इस समय में दो से तीन बार पानी का छिड़काव ज़रूर करें ताकि आपका जो भी मशरूम जो उगने वाला है वो अच्छे तरीके से उग पाए, अन्यथा आपका मशरूम बैग ख़राब हो जाएगा। तो ध्यान ज़रूर दें अपना टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए। अब अगर आपका बैग पूर्णतः वाइट हो गया है, इसमें पूरा फंगस अगर आ चुका है मशरूम का, तो आप इस बैग को खोल दें। इस तरह से पन्नी का कवर को हटा दें ताकि अच्छे से मशरूम निकल सके। आई होप मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।